दिल्ली पुलिस ने हरियाणा में छापेमारी कर ATM तोड़ने वाले गैंग के एक सदस्य को दबोचा। दिल्ली पुलिस ने हरियाणा से ATM लुटेरा गैंग को एक सदस्य को गिरफ्तार किया है। दक्षिण दिल्ली में स्पेशल स्टाफ की टीम ने यह सफलता हासिल की है। टीम ने एक चोरी की कार और एक मोटरसाइकिल को बरामद किया गया है। आरोपी पर ATM तोड़ने के करीब 20 से अधिक मामले दर्ज हैं। दक्षिण दिल्ली के स्पेशल स्टाफ की टीम ने हरियाणा में छापेमारी करते हुए मेवात के ATM गैंग के एक सदस्य को गिरफ्तार किया गया है। टीम ने एक गुप्त सूचना के आधार पर जाल बिछाकर आरोपी को पकड़ने में सफलता हासिल की है। आरोपी की गिरफ्तारी के साथ ही स्पेशल स्टाफ की टीम ने एक चोरी की कार और एक मोटरसाइकिल को बरामद किया गया है। गिरफ्तार आरोपी की पहचान हरियाणा के जिला नूह मेवात निवासी अरमान के रूप में की गई है। गिरफ्तार आरोपी पर ATM तोड़ने के करीब 20 से अधिक मामले दर्ज बताए जा रहे हैं। आरोपी डाबरी में एक ATM तोड़ने के मामले में भी शामिल हो चुका है। दक्षिण दिल्ली जिला पुलिस उपायुक्त चंदन चौधरी ने बताया कि स्पेशल स्टाफ की टीम को दक्षिण जिला के क्षेत्र में अपराधियों की गतिविधियों पर नजर रखने का काम सौंपा गया था। कर्मचारी लगातार छानबीन कर रहे थे और स्थानीय मुखबिरों को भी इस काम पर लगाया गया था। मानव और खुफिया जानकारी की एकत्र की जा रही थी। टीम मैनुअल के साथ साथ तकनीकी निगरानी भी पर भी काम कर रही थी। इसी दौरान 27 दिसंबर को एएसआई मनोज को एक हताश अपराधी के संबंध में गुप्त सूचना मिली। जानकारी को और विकसित किया गया और यह पता चला कि वह चोरी की कार में सोना मेवात हरियाणा में आया है। तत्काल सूचना को सर्ववरिष्ठ अधिकारियों के साथ साझा किया गया। दरअसल ग्रेटर नोएडा अधिवक्ता से लूट के मामले में पुलिस ने दो साथी लुटेरों को गिरफ्तार किया है। आरोपी को गिरफ्तार करने के लिए एसपी राजेश कुमार बमानिया ने इंस्पेक्टर अतुल त्यागी के नेतृत्व में टीम का गठन किया गया, जिसमें SI Dharmendra, SI J Kishan, SI Manoj, head constable Anoop, constable Laxmi को शामिल किया गया था। सूचना को और विकसित किया गया और टीम ने सोना मेवात हरियाणा में एक जाल बिछाया। कुछ देर बाद एक कार आती दिखाई दी। शक होने पर टीम ने उसे रोकने का इशारा किया, लेकिन पुलिस की मौजूदगी को भागते हुए चालक ने रफ्तार तेज कर दी और मौके से भागने की कोशिश की। हालांकि सतर्क पुलिस कर्मचारियों ने उसका पीछा कर उसे दबोच लिया। पूछताछ के दौरान उसने खुलासा किया कि वह चोरी के वाहनों का ATM तोड़ने इस्तेमाल करता था। बाद में चोरी के वाहनों को अन्य लोगों को बेच दिया करता था ताकि उन्हें गिरफ्तार ना किया जा सके। आरोपी को गिरफ्तार कर लिया गया है और उसके खिलाफ मामला दर्ज कर आगे की जांच शुरू कर दी है। तो दोस्तों, इस खबर के बारे में आपकी क्या राय है, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपने अभी तक DTV news channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक ले दीजिए हमें इजाज़त। खुदा हाफिज़।